दोस्तों टाइगर गया, अब यहाँ पे तीन मूवी की दोस्तों स्पेशली बात होगी, एनिमल, Dunki और Salaar. आखिर किस तरीके के दोस्तों इन तीनों ही मूवीज़ के अपडेट आए हैं, एक ही वीडियो में दोस्तों इन सब का हाल चाल देखेंगे। और आईएमडीबी की मोस्ट एंटिसिपेटेड लिस्ट में दोस्तों कौन किस पायदान में है, क्या श्याम बहादुर भी हमारे इस लिस्ट में दोस्तों आ सकती है, तो देख लेंगे। वहीं इसके अलावा दोस्तों Salaar से रिलेटेड भी कुछ तगड़े खबर आ रहे हैं, Dunki से भी रिलेटेड, एनिमल से भी रिलेटेड, इन सब चीज़ों पे बात करें उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट कि आप हमें सपोर्ट करें भाई, चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आपको ऐसे ही अपडेट मिलते रहें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों यहाँ पे हम लोग अपने अपडेट्स का सिलसिला शुरू करें उससे पहले सबसे नज़दीक जो अभी आ रही है, यानी कि यहाँ पे Dunki और Salaar से सबसे पहले जो रिलीज़ होगी वो दो मूवी है, एक श्याम बहादुर और एक गाय यहाँ पे आप लोग कह सकते हो कि एनिमल। एनिमल का क्या अपडेट है, देखो भाई साहब यहाँ पे रणबीर कपूर और संदीप रेड्डी वांगा ने दोस्तों को कमर कस लिया है, मूवी का प्रमोशन चल रहा है। ट्रेलर से पहले ही दोस्तों इन लोगों ने कह सकते हैं कि काफ़ी अच्छा माहौल बना लिया है। और कहीं ना कहीं दोस्तों देखो, अगर मैं आपको बताऊं कि रणबीर कपूर काफ़ी सीरियस है इस बार मूवी के प्रमोशन करने के लिए। नॉर्थ से ज़्यादा साउथ में तो गलत नहीं होगा, क्योंकि देखो भाई मैंने देखा वो जो अनस्टॉपेबल बाला कृष्ण का गाइस एक शो आता है तेलुगु में, वहाँ पे ये लोग पूरा कास्ट गया हुआ था गाइस, और इन लोगों ने कह सकते हैं कि गाइस काफ़ी अच्छा इंटरव्यू वगैरह दिया है, पूरा गाइस सिनारियो काफ़ी अच्छा था। हालांकि आप लोग कह सकते हो कि नॉर्थ में दोस्तों इसका प्रमोशन कब से शुरू होगा देखना काफ़ी दिलचस्प होगा। हालांकि देखो रणबीर कपूर आज जो वर्ल्ड कप का मैच है इसमें गए ज़रूर थे, लेकिन गाइस ऐसा कुछ स्टूडियो में उन्होंने बातचीत नहीं की जहाँ तक मैंने देखा है। क्या आपने देखा है? क्योंकि दोस्तों देखो लास्ट टाइम के मैच में मैंने देखा कि साम बहादुर स्टारर विकी कौशल जो गाइस हैं उन्होंने अपनी मूवी का प्रमोशन करने की कोशिश की थी, लेकिन गाइस यहाँ पे कह सकते हैं कि रणबीर कपूर भी आ, कह सकते हैं कि इसका मौका मौके का फ़ायदा उठाना चाहते हैं। हालांकि क्या कुछ वहाँ पे कुछ गाइस किया है इन्होंने मुझे आप लोग बता देना, लेकिन यहाँ पे प्रमोशन शुरू हो चुका है। बाकी गाइस अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कि ट्रेलर कब आता हुआ दिखाई देगा, देखो भाई साहब ये जो ट्रेलर है वर्ल्ड कप के बाद ही आएगा। कुछ लोग कह रहे थे कि शायद वर्ल्ड कप फाइनल में कुछ ये लोग कर दें, लेकिन गाइस यहाँ पे बताया जा रहा है कि आ, इसका जो ट्रेलर है एक आइकॉनिक प्लेस में दोस्तों रिलीज़ किया जाएगा, जहाँ के किंग है शाहरुख खान, यानी कि दुबई के बुर्ज खलीफा में इसका ट्रेलर दोस्तों रिलीज़ किया जाएगा। एक्सक्लूसिव हो सकता है कि दोस्तों एक्सक्लूसिव तेईस तारीख वो डेट दोस्तों बताई जा रही है। जी हाँ गाइस ट्वेंटी थर्ड नवंबर को शायद इसका ट्रेलर आएगा, यानी कि मूवी के रिलीज़ से एक हफ्ते पहले। <laughs> ओ भाई मतलब साउथ में तो दोस्तों वैसा ही ऐसा ही होता है, तो कहीं ना कहीं काफ़ी अच्छा माहौल है। अभी गाइज यहाँ पे मैं और अपडेट्स आपको बताऊँ उससे पहले आईएमडीबी की मोस्ट एंटिसिपेटेड लिस्ट में कौन किस पायदान में देख लेते हैं। तो गाइज देखो यहाँ पे टाइगर के जाने के बाद Dunki, देखो Dunki दो हफ्ते से दोस्तों नंबर एक में, दो हफ्ते से अभी भी गाइज Dunki नंबर एक में चल रही है, लगभग बीस परसेंट आप लोग मान लो कि यहाँ पे इंटरेस्ट मिला है। दूसरे में साम बहादुर जो गाइज सेवनटीन पॉइंट थ्री परसेंट है। इंटरेस्टिंग दोस्तों यहाँ पे ये Salaar और एनिमल से आगे है।
बाकी Salaar दोस्तों 14.1 परसेंट के साथ है, Animal 10.5 परसेंट, यानी कि कह सकते हैं कि गाइज यहाँ पे जो भी बड़ी मूवी है चारों ये लिस्ट में है, लेकिन सबसे ऊपर किंग खान शाहरुख खान की दोस्तों मूवी है। देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि दोस्तों यहाँ पे शाहरुख खान का ये जो मूवी है dunki, इसका सेकंड ड्रॉप कब आएगा। लेकिन अगर मैं आपको अपडेटेड अपडेट बताऊँ तो गाइज़ यहाँ पे देखो बहुत हद तक चांस है कि राजकुमार हिरानी के बर्थडे के मौके पे ही दोस्तों आपको वो ड्रॉप आता हुआ दिखाई देगा। हालांकि एक रूमर और आ रहा है कि वर्ल्ड कप फाइनल में दोस्तों अगर इंडिया पहुंचती है, मुझे तो लग रहा है कि गाइज़ हंड्रेड एंड वन परसेंट पहुँचेगी, जिस तरीके का सिनारियो था। तो गाइज़ आप लोग कह सकते हो कि होगा गाइज़ वहाँ पे होगा। मतलब वैसे भी अगर देखो गाइज़ कहने की बात यह है कि वर्ल्ड कप को पूरी दुनिया देखती है, तो मुझे लगता है कि वहाँ पे अगर प्रमोशन करोगे तो अच्छा होगा। ऐसा नहीं कि स्टूडियो में बैठ के बातचीत कर ली, कुछ ना कुछ गाइस शाहरुख खान कुछ अलग अलग ही गाइस तिगड़म निकालेंगे। हो सकता है कि दोस्तों सेकंड ड्रॉप बुर्ज खलीफा में भी आ सकता है, देखते हैं क्या होता है। लेकिन उन्नीस और बीस तारीख काफ़ी क्रूशल है गाइज़। अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कि Salaar का क्या अपडेट है, तो गाइज़ देखो बताया जा रहा है कि Salaar के जो मेकर्स हैं गाइज़ बड़ी प्लानिंग कर रहे हैं। यानी कि देखो आपने जब अगर टीज़र देखा दोस्तों इसका, तो उस टीज़र में दोस्तों उन्होंने काफ़ी आपको हिंट देने की कोशिश की कि हमारी मूवी आई के जी एफ से कनेक्टेड है। वो जो गाइज़ मे बी मेरे ख्याल से पाँच बज के कुछ मिनट में उन लोगों ने ट्रे, ट्रेलर रिलीज़ किया गया था, जो रॉकी भाई के उस गाइज सिप में भी वही टाइम हो रहा। तो कुछ ये इनडायरेक्टली दोस्तों यहाँ आपको आपको हिंट देना चाहते हैं, लेकिन इससे बात नहीं बनेगी भाई, नहीं बनेगी बात। अगर आपको हिंदी ऑडियंस को पकड़ना है तो रॉकी का दिखा दो चेहरा। जी गाइस, अपने रॉकिंग स्टार का आपको कुछ ना कुछ तो पहले दिखाना होगा। हालांकि बहुत तगड़े रूमर्स आ रहे हैं कि के जी एफ से कनेक्टेड है Salaar और कैमियो होने वाला है दोस्तों रॉकिंग स्टार यश का। लेकिन आप लोग कह सकते हो कि ये अब ऑलमोस्ट दोस्तों आप लोग कंफर्म समझो कि हाँ भाई ये जो मूवी है के जी एफ से कनेक्टेड है और इस मूवी में रॉकिंग स्टार का कैमियो होने वाला है। लेकिन गाइस देखो अभी लोग संभावनाओं में नहीं जीते, क्योंकि देखो हमने देखा कि भाई लियो में ये लोग गाइस कैसे कह रहे थे कि इसका कैमियो होने वाला है, उसका कैमियो होने वाला है। किसका कैमियो देखा आपको? या फिर दोस्तों हम लोग जवान में देखे थलपति विजय का कैमियो होने वाला है, हुआ कुछ नहीं ना। तो गाइज़ यहाँ पे मुझे लग रहा है कि अगर आपको हिंदी मार्केट को उठाना है तो देखो भाई जब आपका पहला शो लगेगा ना उसी वक्त कैमियो का जो गाइज अगर रॉकिंग स्टार यश होंगे मूवी में वो वैसे ही बाहर आ जाएगा। तो इससे बढ़िया पहले ही बता दो कि हाँ भाई रॉकिंग स्टार यश है, इतने इतने मिनट का रोल होने वाला है। इससे मैं बताऊँ क्या होगा, इससे ये होगा कि हिंदी ऑडियंस जो रॉकिंग स्टार के फ़ैन है थिएटर पहुँचेंगे, हाजिरी लगाएंगे। नहीं तो दोस्तों यहाँ पे dunki के आगे हिंदी में टिकना मुझे लगता है कि दोस्तों थोड़ा सा मुश्किल होगा इस वक्त के हिसाब से। ट्रेलर देखने के बाद क्या पता दोस्तों वक्त समय जज्बात <laughs> सब बदल जाए। हालांकि साउथ में तो दोस्तों बवाल काट देगी। क्या कुछ है आपका कहना है इसमें बताओ। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।